सभी लोगों को और सभी देश्वासियों को इस पावन पर्व पर हारदिक बधाई देता हूँ ये भी बहुत सुखद है कि डेड़ साल के अंतराल के बाद कर्तारपूर साहिब कोरिडोर अब फिर से खुल गया है साथियों गुरु नानक जी ने कहा है वीच दुनिया सेवी कमाईए तर दर्गी ही बेशन पाईए यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांसियों का जीवन आसान बनाने में जुटी है नजाने कितनी पेडियां जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है साथियों अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब मत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने क्रिशी विकास किसान कल्यान को सरवोच्य प्रात्फिक तादी साथियों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से असी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों के संख्या दस करोड से भी जादा है उनकी पूरी जिन्दिकी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीड़ी दर पीड़ी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चव तरफा काम किया सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीच के साथ ही किसानों को निम कोटेड यूरिया, स्वाइल हेल कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा हमने बाइस करोड सोयल हेल कार्ड किसानों को दिये और इस वैज्ञानिक अभ्यान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बड़ा साथियों हमने फसल बिमा योजना के ओ अधिक प्रभावी बनाया उसके दाइरे में जादा किसानों को लाए आपदा के समय जादा से जादा किसानों को आसानी से मुवावजा मिल सके इसके लिए भी पुराने नियम बढ़ ले इस वजह से बीते चार साल में एक लाख करोड रुपे से अधिक का मुवावजा हमारे किसान भाई बहनों को मिला है हम छोटे किसानों और खेत में काम करने वाले स्रमी को तक बीमा और पेंशन की सुविधाओं को भी ले आए छोटे किसानों की जरोतों को पूरा करने के लिए सीधे उनके बैंक खातों में एक लाख बासट हजार करोड रुपे ट्रांस्फर किये सीधे उनके खाते में साथियों किसानों को उनकी मेहनत के बदले उपच की सही कीमत मिले इसके लिए भी अनेक कदम उठाये गए देश ने अपने रूरल मार्केट इंफरास्ट्रक्चर को मजबूत किया हमने MSP तो बढ़ाई है साथी साथ रिकॉर्ड सरकारी खरीद केंद्र भी बनाए हमारी सरकार द्वारा की गई उपच की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये देश की एक हजार से ज़्यादा मंडियों को इ नाम योजना से जोड़ कर हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपच बेचने का एक प्रेटफॉर्म दिया और इसके साथ ही देश भर की क्रशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोडों रुप्य खर्च किये साथियों आज केंद्र सरकार का क्रशी बजेट पहले के मुकाबले पाज गुना बढ़ गया है हर वर्ष सवा लाख करोड रुपे से अधिक क्रशी पर खर्च किये जा रहे हैं एक लाख करोड रुपे के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेत के नद्दीक भंडारन इसकी ववस्ता क्रिशी उपकरन जैसी अनेग सुविधाओं का विस्तार ये सारी बाते तेजी से हो रही हैं छोटे किसानों की ताकद बढाने के लिए दस हजार एप्पियो किसान उपादक संगर्षन बनाने का अभियान भी जा रही है इस पर भी करीब साथ हजार करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं माइक्रो इरिग्रेशन फंड के आवटन को भी दो गुना करके दस हजार करोड रुपे कर दिया गया है हमने क्रॉप लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष 16 लाग करोड रुपे हो जाएगा अब पशुपालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया है यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही है लगा तार एक के रहे कदम